Cloze Test किसी भी हायर क्लास के एग्जाम में नहीं पूछे जाते, जैसे यूपीएससी में Cloze Test नहीं होता, यूपी पीसीएस में Cloze Test नहीं होता, स्टेट पीसीएस में Cloze Test नहीं होता। ये सिर्फ आपके एसएससी, बैंक पीओ, सीपीओ, यानी ये जो पूछे जाते हैं ये आपके एसएससी में पूछे जाते हैं, सीपीओ में और बैंक पीओ में। ये तीन एग्जाम और भी जो एसएससी से संबंधित सारे एग्जाम होते हैं वहाँ पूछे जाते हैं। इससे क्वेश्चंस कितने होते हैं वो आप जानो। तो अभी टायर वन में Cloze Test से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, नहीं पूछे जाते थे, बट इस बार Cloze Test से क्वेश्चन पूछा गया है। कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन पूछा जाता है पीटी में भी और मेंस में भी, लेकिन इस बार Cloze Test किसी किसी सेट में दे दिया गया है, इसलिए पीटी मेंस कहना गलत बात होगा। तो टायर वन में अगर क्वेश्चन पूछ रहा है और पांच क्वेश्चन है तो आपके टेन मार्क्स के हो गए अगर पूछा तो, क्योंकि टायर वन में एक क्वेश्चन दो नंबर के होते हैं, ठीक है। अगर टायर टू की बात करें, टायर टू की बात करें या फिर सीपीओ मेन की बात करें तो Cloze Test से टायर टू या सीपीओ मेंस की बात करें तो Cloze Test से लगभग मिनिमम अगर पूछ रहा है तो कम से कम ट्वेंटी क्वेश्चंस तो होगा ही होगा। ट्वेंटी क्वेश्चंस का मतलब भी ट्वेंटी मार्क्स, क्योंकि एक क्वेश्चन एक नंबर के होते हैं। तो यहाँ पे जो है अगर टायर टू और सीपीओ मेन की बात करें तो ट्वेंटी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मैं आपको जो Cloze Test पढ़ाऊंगा, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं इसका पार्ट वन, पार्ट वन मतलब अभी मैं आज आधा पढ़ाऊंगा, आधा कल पढ़ाऊंगा, क्योंकि एक दिन में सब कुछ संभव नहीं है। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम लोग, क्योंकि ये टॉपिक बड़ा है, ट्वेंटी मार्क्स के हैं, प्लस टेन जो थर्टी मार्क्स हो गए, ये हमने मिनिमम रखा है, ट्वेंटी फाइव भी हो सकते हैं, समझ गए, थर्टी भी हो सकते हैं, लेकिन ट्वेंटी से कम कभी पूछता नहीं। रही बात इसकी बात करने का, तो यहाँ जो पार्ट है Cloze Test का, तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब Cloze Test वाकई वर्ड क्या है वो जानो। तो Cloze Test बेसिकली सुनने में लग रहा है Cloze Test, नहीं, Cloze Test नजदीक, वाकई कहने का सेंस भी इसका वही है। तो Cloze Test वर्ड, क्लोज अपने आप में एग्जैक्ट कोई वर्ड नहीं है, या तो होना चाहिए था क्लाउज, या तो होना चाहिए क्लोज। क्लाउज का एरर होता है, Cloze Test जो है वो एरर किसका है, क्लाउज का।
क्लाउज। क्लाउज का मतलब होता है, clause is a part of longer sentence in which there will be one subject and one verb. उसे हम लोग क्लाउज कहते हैं। यानी क्लाउज में यहाँ पे कोई पार्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे एक नंबर डाला है और इस तरह से पार्ट करा है, यानी कि मिस्टेक क्लाउज का है, ना कि क्लोज कोई वर्ड होता। डिक्शनरी में क्लोज कोई वर्ड नहीं, ठीक है। तो क्लोज नहीं, लेकिन उसने एग्जामिनर ने क्लोज स्पेलिंग ए दिया है तो मुझे यही मानना पड़ेगा। तो या तो होना चाहिए था cloze test या तो होना चाहिए था Cloze Test, मतलब बिल्कुल क्लोज करके टेस्ट लो, मतलब जो समीपतम वर्ड होगा वो हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे करता यह है कि जैसे मान लो कि ये पैसेज दिया है, समझना, पहले मैं ट्रिक्स बता रहा हूँ कैसे हम लोग पढ़ेंगे पैसेज। तो ये आपको पैसेज दिया है और इस तरह से आपको एक नंबर दे दिया, फिर आप पढ़ रहे हो दो दे दिया, फिर इस तरह से तीन करके काम कर दिया, फिर इस तरह से चार और इस तरह से लास्ट में जो है पाँच नंबर दे दिया। टोटल फाइव पैसेज है। अब करना क्या है कि क्वेश्चन आपके सामने, ये पूरा पैसेज है, एक Cloze Test है तुम्हारा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर वन दिया, इसमें ए बी सी डी चार ऑप्शंस दिए हैं। पहले आपको सिखा रहा हूं कैसे आप क्वेश्चन पढ़ोगे। तो एट फर्स्ट बिना कुछ समझे, बिना कुछ बूझे, बिना ऑप्शन देखे, जैसे हमने कॉम्प्रिहेंशन में क्या कहा था कि पहले आप क्वेश्चन पढ़ो फिर आप पैसेज पढ़ो। यहां उल्टा कह रहा हूं, पहले आपको ऑप्शन नहीं देखना है, पहले आपको पैसेज शुरू से लेकर के लास्ट तक एक बार पढ़ जाना है। क्यों पढ़ोगे ऐसा? इससे पता ही चलेगा कि इस पैसेज का टेम्परामेंट क्या है, ये पैसेज जाना कहाँ चाहता है, ये पैसेज का व्यू क्या है, ये पैसेज कहना क्या चाहता है। क्यों पढ़ें पहले? क्योंकि इसमें खाली स्थान है, इसमें ब्लैंक है। तो जब ब्लैंक है तो आइडिया लेगा नहीं, क्योंकि अपने मन से क्वेश्चन पढ़ लेंगे तो क्या पता यहाँ पे क्या आना है। इसलिए ब्लैंक को भरने के लिए मुझे आगे पीछे का आइडिया होना बेहद जरूरी है। क्लियर? तो जब अभी तक हम लोग क्या करते हैं, अभी तक करते हैं कि चलो पहला है तो पहला यहाँ पढ़ा, अब यहाँ टिक लगाए, ए को सूट करा, कौन सूट कर रहा है, तो ये भी सूट किया, सूट तो कर रहा है। सी को सूट करा, ये भी सूट कर रहा है। बी को सूट करा, ये भी सही हो रहा है। डी को करा, ये भी सही हो रहा है। हो गया कंफ्यूज्ड कि आंसर कौन लगाऊं। ए लगा रहा हूं पढ़ने वो भी सही लग रहा, बी लगा रहा हूं वो भी सही लग रहा, तो राइट आंसर कौन सा होगा यही आपको पहचानना है, यही आपको चुनना है, राइट। और इसको राइट पकड़ने के लिए करना क्या है वो देखो। पढ़ने का तरीका तुम्हें चेंज करना है, पढ़ने का तरीका चेंज करना है। अभी आपको सिखा रहा हूं सिर्फ ट्रिक्स, मतलब how to solve cloze test. सिर्फ मैं ट्रिक्स की बात कर रहा हूं, अभी डिटेल बात नहीं कर रहा हूं। तो ट्रिक्स पहला कहता है कि सबसे पहले जब आप पैसेज पढ़ो तो पैसेज में पढ़ना कैसे वो देखो। हमने कहा कि पूरा पैसेज पढ़ना, तो अब पहला उठाया हमने, यहाँ पे एक नंबर डाला, यहाँ पे आगे है, फिर यहाँ करा दो नंबर डाला, जब आप पढ़ रहे हो तो आपके पास चार ऑप्शन है। एक बार पूरा का पूरा गो थ्रू कर जाना है बिना समझे बिना बूझे। जब आप पूरा गो थ्रू कर गए उसके बाद आपको कहा ये लाइन पढ़ा, ये लाइन पढ़ने के बाद यहाँ पे रुकना है और यहाँ पे रुकना है। रुकना कैसे है? ये अंतिम लेटर क्या है, अंतिम वर्ड क्या है, यहाँ पे पहला वर्ड क्या है, ऐसा क्यों करोगे वो ध्यान दो। तो ऐसा हम इसलिए करेंगे, उस पर ध्यान दीजिए कि अगर मान लो, कल्पना कर लो कि यहां पे अंतिम वर्ड वर्ब टू बी हो, वर्ब टू बी हो, तो वर्ब टू बी का मतलब क्या होता है बच्चे? Is, am, are, was, were, be, being, been, total छह सात word. Is, am, are, was, were, been, being, इस तरह से वर्ड। तो यहां पे अगर वर्ब टू बी हो तो आने वाला जो ऑप्शन होगा वो हो सकता है वर्ब का फोर्थ फॉर्म हो, क्योंकि तुमने यहां पे चेक करा है सिर्फ ना, यहां पे क्या हो, is, am, are, was, were, be, being, been, तो यहां पे क्या हो सकता है बी फोर, यहां पे हो सकता है वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहां पे हो सकता है तुम्हारा नाउन, या हो सकता है एडजेक्टिव। अब पहला ऑप्शन के लिए तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, ए बी सी डी। अब तुम्हें क्या करना है कि चार ऑप्शन में ये चेक कर लो कि we four कहाँ है, we three कहाँ है, नाउन कहाँ है, एडजेक्टिव कहाँ है, ये चेक कर लो। अगर मान लो किसी ऑप्शन में we one लगा है, बोलो वो आंसर होगा, तो पहले आंसर को एलिमिनेट करना सीखो कि कौन सा आंसर नहीं होगा। ये सब पढ़ा नहीं रहा हूं मैं, मैं दे रहा हूं ट्रिक्स कि कैसे सॉल्व करेंगे, शॉर्टकट मेथड। फिर पढ़ाऊंगा डिटेल, कल का क्लास पढ़ाने वाला क्लास होगा जिसको मेथड कहते हैं। आज बस सीधा लॉलीपॉप ट्रिक्स। तो हमने करा कि सबसे पहला जब we one होगा तो बोलो आंसर होगा, नहीं होगा ना। अगर किसी ऑप्शन में we to होगा आंसर होगा, किसी ऑप्शन में एडवर्ब होगा आंसर होगा, नहीं होगा ना। यानी कि मान लो तुम दो ऑप्शन में फंस गए, एक गलत हुआ एक गलत हुआ, दो ऑप्शन हटा दिया तुमने, लेकिन दो बच गया, दो बच गया, और एक में था we four और एक में था we three. अब सर ने कहा कि we four भी हो सकता है, we three भी हो सकता है। अब यहां फंस गए हम कि we three लगाएं कि we four लगाएं। फिर तुम्हें क्या करना है कि तुरंत माइंड बहुत तेजी से बढ़ेगा आगे। अगर तुम्हारा we four है तो यहां बोलो जो सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट बताओ क्या होगा बच्चे, डूअर।
या फिर सब्जेक्ट क्या होगा? लिविंग। और अगर तुम्हारा we three है तो क्या होगा? नॉन डूअर। अगर तुम्हारा सब्जेक्ट यहाँ नॉन डूअर है तो बोलो वहाँ क्या लगाओगे? और अगर तुम्हारा सब्जेक्ट यहाँ पे डूअर है क्या लगाओगे? अब इस दो ऑप्शन में जो भी ऑप्शन होगा, अगर वहाँ डूअर होगा तो ये आंसर होगा, नॉन डूअर होगा तो ये आंसर होगा। यानी डूअर नॉन डूअर क्या है? अगर राम होगा तो राम इज राइटिंग, अगर यहाँ पे पेन होगा तो पेन इज ब्रोकन, यानी इज के बाद ब्रोकन भी हो सकता है और इज के बाद राइटिंग भी हो सकता है, है ना। Ram is writing, a letter is written. अगर सब्जेक्ट अ लेटर है तो अ लेटर इज रिटन, अगर सब्जेक्ट राम है तो राम इज राइटिंग। यानी कि मुझे पकड़ना यह है, देखना यह है कि सब्जेक्ट जो है, इस जो सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है Cloze Test का, वो सेंटेंस कैसे स्टार्ट हो रहा है। स्टार्ट हो रहा है सब्जेक्ट से, तो जाहिर सी बात है कोई भी पैसेज स्टार्ट करेगा तो उसमें सब्जेक्ट होगा ही होगा। अगर सब्जेक्ट होगा तो फिर उसका आंसर कैसे होगा? सब्जेक्ट है तो डूअर है कि नॉन डूअर है, लिविंग है कि नॉन लिविंग है। अगर वो लिविंग है तो we four होगा, अगर वो नॉन लिविंग है तो we three होगा।
सर ये रूल है क्या?
ये रूल है।
सर के एग्जांपल्स एक बार
एग्जाम्पल, लता इज टीचिंग,
तो नॉन डूअर लिखा।
हाँ, नॉन डूअर या non living. Lata is living, तो लता लिविंग है तो राइटिंग हो जाएगा, but a letter is non living word, तो अ लेटर इज रिटन। ये पढ़ाऊंगा सब्जेक्ट फिर से स्टार्ट होगा, ये बैच फिर से स्टार्ट होगा 10 तारीख से, ग्रामर वहां पढ़ाया जाएगा। ठीक है बच्चे, बताऊं इसको यहाँ तक मिटाऊं इसको, पहला कंसेप्ट। अब यहाँ पे देखना ये है, तो जितने भी आपके ऑप्शंस हो फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, पहला से लेकर 5 तक सारे option you have to read last and first, शुरुआत और अंत। और इसके लिए सिर्फ यही नहीं, सारे रूल्स जो आपको लिखवाए गए हैं ये सब लिखवाए जाएंगे। तो पहला जो यहाँ पे ट्रिक्स का रूल है, जो रूल है आपके, कौन सा रूल? ट्रिक्स का रूल। जो पहला रूल क्या कहता है कि is, am, are, was, were के बाद we four आ सकता है, we three आ सकता है, नाउन या फिर एडजेक्टिव आ सकता है। यहाँ पे कोई ना कोई सब्जेक्ट होगा, तो अगर लिविंग होगा या फिर नॉन लिविंग होगा।
लिविंग या नॉन लिविंग होगा। कंसेप्ट क्लियर? लिख लिया इसको। Subject is am are was were के बाद V four, V three, noun, adjective, living या फिर नॉन लिविंग। लिविंग है तो वी फोर, नॉन लिविंग है तो वी थ्री। ठीक है, ये दो चार ट्रिक्स है जो आपको मैं दे दे रहा हूं फटाफट। अगर मान लो सिर्फ मैं पढ़ा रहा हूं किसके लिए, सिर्फ यहां के लिए, सिर्फ लास्ट के लिए, ठीक है। अगर आपका ध्यान देना बच्चे, वर्ब टू हैव हो, वर्ब टू हैव हो, ध्यान देना दो तीन चीज। पहला हैव है तो we three होगा, ठीक है। दूसरा बिन लगाया अगर, बिन दो स्थिति, we four और we three, ठीक है। सेम प्रक्रिया, we four है तो लिविंग, we three है तो नॉन लिविंग। जैसे a letter has been written, have का मतलब हैज भी, हैड भी, हैज और हैड सारे आ जाएंगे। तो हैज have had के बाद बिन लगाओ तो we four आ सकता है। जैसे राम हैज, हैज, हैज कहाँ लिखा, Ram has been writing, a letter has been written, same प्रक्रिया। और बाकी तो हैव का भी पता ही आपको। क्लियर समझ आ रहा सबको? तो a letter has been written, Ram has been writing. तो आपको पकड़ना बस कहां पे, ये बात किसकी हो रही है। अगर तुम्हारा यहां पे हैज लगा है, देखने का तरीका आज से बदल जाएगा। और मैं तुम्हें यकीन दिला रहा हूं, आज के आज तुम दुनिया का कोई भी Cloze Test ले लो, अगर दस है तुम्हारा पांच सही होगा, अगर ये प्रक्रिया तुम्हें पता है तो। अगर एक भी सही तो पहले तुक्का मारते थे, सूट करते ए वाला बी वाला सी वाला, तो तू सूट करना छोड़ दो। अब तुम्हें करना है सर ने जो कहा वो फॉलो करना है आज से ही। मैं तो यहाँ एक करवाऊंगा, लेकिन तुम्हें हजारों करने हैं, और करके देखना दस में पांच तुम्हारा इसी माध्यम से ही होगा, सिर्फ ट्रिक्स के माध्यम से। प्रक्रिया नेक्स्ट देखो, इससे आपका अप्रोच बढ़ेगा। मैं आज दिखाऊंगा क्वेश्चन करके। उसके बाद देखो गौर से, यहां पे हमने करा नेक्स्ट। अगर मान लो कहीं बीइंग लगा है तो बीइंग के बाद सिर्फ और सिर्फ वर्ब का थर्ड फॉर्म ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। बीइंग के बाद सिर्फ थर्ड फॉर्म, ठीक है, सिर्फ इतनी हो सकता है, ठीक है। बस सिर्फ माइंड में सेट करो, बाकी ऑप्शन करा दूंगा। टू लगा हो तो we one, to के साथ बी प्लस we three, बस माइंड में सेट रखो, to plus V one, two plus B plus V three, ये फॉर्म याद रखना आपको, ठीक है। याद हो गया, वापस आइए।
अब ध्यान दीजिए, हेडिंग में आइए कंजंक्शन। कंजंक्शन, कुछ कंजंक्शन आपको लिखना है बेसिक पार्ट के लिए, जब वो करना है। पहला हेडिंग बनाए कंजंक्शन में, reason shows conjunction, reason shows conjunction, यानी कारण दिखाने वाले कंजंक्शन। लिखो पहला वर्ड because, because, because के बाद लिखो सिंस, सिंस के बाद लिखो एज, एज के बाद लिखो फॉर, ए फॉर। इसका हिंदी लिखो क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि। सेकंड पॉइंट इसी में लिखो because of, because of, comma लिखो due to, D U E, due to, comma owing to, O W I N G, owing to, owing to के बाद लिखो on account of, on account of, Hindi होता है सबका के कारण, के कारण, ठीक है। दूसरा हेडिंग डालो result shows conjunction, result shows conjunction, result shows conjunction, result shows conjunction, यानी रिजल्ट दिखाने वाले कंजंक्शन, रिजल्ट शोज कंजंक्शन। पहला वर्ड लिखो देयरफॉर,
Showing.
दूसरा वर्ड लिखो, पहला लिखो देयरफॉर, फिर लिखो सो, फिर लिखो हेंस, एच ई एन सी, ठीक है। नेक्स्ट लो opposite sense conjunction, opposite sense conjunction, opposite, O double P O S I T, opposite sense conjunction, A C N A C, opposite sense conjunction, opposite sense conjunction. इसमें लिखो दो, T H O U G H, T H O U G H, दो, कॉमा ऑल दो, दो कॉमा ऑल दो। हिंदी लिखना इसके बावजूद। दूसरा पॉइंट देना in spite of, in spite of, in spite of, comma despite, D E S P I T, despite, but, B U T but, however, however, H O W E V R, nevertheless, Nevertheless, nevertheless comma yet, Y E T yet, comma still, S T I double L, still, इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी, बावजूद भी, ठीक है। अगला पॉइंट लिखिए, grammar at a glance, grammar at a glance, grammar at a glance, ठीक है। क्या क्या टॉपिक से पढ़ना है, कहाँ कहाँ टॉपिक आपको हेल्प करेगा। हेडिंग बनाया ग्रामर एट अ ग्लांस। सबसे पहला चीज, आपको टेंस का ज्ञान होना चाहिए, टेंस का ज्ञान होना चाहिए। टेंस के बाद दूसरा पॉइंट, वॉइस का ज्ञान होना चाहिए। तीसरा, नरेशन का ज्ञान होना चाहिए। टेंस, वॉइस, नरेशन से लगभग चार से पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके Cloze Test में। फोर पॉइंट है प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फाइव पॉइंट है कंजंक्शन। कंजंक्शन से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिक्स पॉइंट है मॉडल्स। मॉडल से एक से दो क्वेश्चन होते हैं। रेस्ट जो पार्ट होते हैं वो कैब के होते हैं। सात से आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। हालांकि जितने भी पार्ट होते हैं, अगर वो वर्ड है तो वो कैब ही होता है वो, बस मेरे हो। अगर वो वर्ब चैप्टर से भी है तो कहोगे वो कैब ही है, तो वो कैब का ही पार्ट होता है, मेजर पार्ट, लेकिन हम लोग सबको वोकेबुलरी ही कहते हैं। तो वोकेबुलरी कहो चाहे आप जो पार्ट कहो, पार्ट ए सिस्टम है देने का, और इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबका साथ साथ कंडीशनल का भी ध्यान रखना है। कंडीशनल पढ़ाया आप लोगों ने? पढ़ा होगा तो ठीक है, वरना बता दूंगा क्लास में, ठीक है। तो कंडीशनल से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर? ये था बच्चा आपका ट्रिक्स। अब ट्रिक्स के माध्यम से हम लोग करके देखते हैं जो आज क्वेश्चन मिला है उसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कितना सॉल्व होता है। उसके बाद कल बताए जाएंगे मेथड्स और टिप्स कि क्या होता है इसका मेथड और क्या होता है इसका टिप्स, ठीक है। तो आज आपको जो पैसेज मिला है उसको आप पढ़िए और पढ़ करके आप पंद्रह में पंद्रह सही करिए, जो क्वेश्चन करने का प्रयास करिए। आपको समय मिलता है चार से पाँच मिनट का, ठीक है। फिर मैं एक एक ऑप्शन को एक्सप्लेन करूंगा, बताऊंगा कैसे आपको सोचना चाहिए था, कैसे आपको करना चाहिए था, आप जो बताया वो फॉलो कर रहे हो कि नहीं किया, या कहाँ स्केप किया, ठीक है। तो इसको आप करने का प्रयास करें। हो गया। अब क्वेश्चंस में पहले मैं आपसे आंसर पूछना चाहता हूँ, उसके बाद मैं एक एक क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, बताऊंगा। बोलो पहला का आंसर कितने बच्चों ने ए लगाया? ए, B C, good. पहला का आंसर सी लगा, गुड है, सी आंसर राइट है। सेकंड का आंसर ए बी सी, ठीक है, सेकंड का आंसर बी बिल्कुल सही है। थर्ड का आंसर ए बी सी, तो थर्ड का आंसर बी सही होगा। फोर का आंसर ए बी सी, तो फोर का आंसर बी सही होगा, बी फॉर बॉय, हेड आएगा। बताऊंगा कैसे होना है। फाइव का आंसर ए बी सी, तो फाइव का आंसर बी फॉर बॉय होना है। सिक्स का आंसर ए बी सी, तो सिक्स का आंसर सी होना है। सेवन का आंसर ए बी सी, तो सिक्स का आंसर ए। एट का आंसर ए बी सी, तो इसका answer B for boy. Nine का answer A B C, nine का आंसर ए। टेन का answer B for boy, B is right answer. Eleven का answer C right answer. Twelve का answer B, B is right answer. Twelve का answer B is right answer, B is right answer. Thirteen का ए इज राइट आंसर। अभी सिखाता हूं डंडा से तुम लोगों को। थर्टीन का ए लगाओ, फोर्टीन का बी फॉर बॉय और फिफ्टीन का सी ओवर। अब एक एक क्वेश्चन पढ़ता हूं आपके साथ, पैसेज डिस्कस करते हैं कैसे निकालते हैं सर। जो मेथड दिया है वही फॉलो करूंगा मैं, जी जो नहीं पाया हूं फॉलो मैं भी नहीं करूंगा। देखो, many of us believe that science is something modern. अब यहां पे आगे कह रहा है द ट्रूथ इज दैट, यानी द ट्रूथ इज दैट मतलब सच्चाई कुछ और है, यानी कि मीनिंग हो गया कंट्रास्ट, यानी कि अपोजिट सेंस है, और अपोजिट के लिए अनलेस नहीं आता, इफ नहीं आता, दो आता है, दो या ऑल दो बट ये सब आता है ना, इसलिए इसका answer grammatically C is the right answer. ठीक है, तो फर्स्ट का आंसर सी होगा, क्यों? क्योंकि मीनिंग क्या है, अपोजिट है। बिल्कुल सबसे यूनिक मेथड दे रहा हूं बच्चे, अब सब लोग तुम्हें पढ़ाएगा, मैं सिर्फ दे रहा हूं ट्रिक्स और टेक्निक्स, उसके थ्रू तुम आंसर सही कर सकते हो। तो यहाँ पे मीनिंग क्या हुआ, चेंज हो गया, और चेंज करने के लिए दो आएगा, ऑल दो आएगा, बट आएगा, हाउएवर आएगा, ये सब ऑप्शन में आएगा। इसमें से कोई एक ऑप्शन देगा तुम्हें। तभी देखो तुम्हें लिखवाया हूं नहीं लिखवाया हूं अपोजिट सेंस, देखो वहां पे दो वर्ड है कि नहीं है, तो दो इज राइट आंसर। सेकंड देखो द ट्रूथ इज दैट, अब दैट के बाद हमने कहा था आगे पढ़ो पीछे पढ़ो। अब देखो आगे में क्या लगा, हैज, हैज लगाना। अब हैज का मतलब सिंगुलर की प्लूरल, सिंगुलर। तो सिंगुलर लगा है तो उसके पहले वाला सब्जेक्ट क्या होगा? सिंगुलर। अब यहाँ पे जो बच्चा लगाया होगा पीपल, तो गलत हुआ ना, क्योंकि पीपल के साथ हैज नहीं आएगा। जो लगाया होगा एम ई एन मेन, तो मेन हैज नहीं आएगा, तो आंसर क्या होगा? एम एन मैन। अब बोलो ट्रिक से फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो मैन के साथ हैज लगेगा, तो दो सही हो गए। 3, has been science for a very long time, तो यहाँ पे ध्यान देना वेरी लॉन्ग टाइम फ्रेज है, यानी अ वेरी लॉन्ग टाइम, जिसे बोलते हैं सच अ फ्रेंड, सच अ, उस प्रकार अ वेरी लॉन्ग टाइम ये फ्रेजल यूज होता है, है ना। सच, हाउ, इस बार क्या आता है? ए आता है। उसके बाद फॉर अ लॉन्ग टाइम, तो फॉर अ में कंफ्यूज करने क्या डाल दिया? वेरी, तो for a very long time बोलते for a while, for a long time, तो ये फ्रेजल हो गया, तो for a very long time. Clear. अगला वर्ड हॉइवर, यानी हॉइवर से मीनिंग चेंज हो गया। अब आगे देता है इट हैज, अब it has, H S has, तो अभी तुरंत तुमको सिखाया था ना कि हैज के बाद क्या आता है? We three आता है। तो हैज के बाद we three आता है, तो हैज के बाद मुझे we three चाहिए या फिर बीन चाहिए, तो हैज के बाद बीन नहीं है, हैव है, तो हैव होगा नहीं। उसके बाद दिया हैज, हैज होगा नहीं, तो बचा क्या? हैड, तो हैड तुम्हारा we three है कि नहीं है बोलो? Have V one, had V two, had V three, having V four, has V five. Clear? तो यहाँ क्या हो जाएगा? हैड। क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव कहता है greater effect on human life in the last 25। अब 25 टू अगर यहाँ पर ऑप्शन रहता 25 टू 30 ईयर्स तो आंसर 2 होता, लेकिन 2 ऑप्शन में नहीं है। तो मेरे पास एंड, एंड का मतलब होता है बेटा प्लस, इसलिए 25 प्लस 30 55 नहीं कर रहा वो, इसलिए एंड नहीं होगा। आइदर मतलब या तो 25 या तो 30, तो ऐसा भी नहीं कह रहा, 25 या 30 कह रहा है, इसलिए मजबूरी में क्या लगाएंगे हम? और, तो और इज द राइट आंसर। ठीक है। Then in the hundred of years, अब 6 में कह रहा है इन्वेंशन, ध्यान दें बेटा, आविष्कार हमेशा पॉइंट होता है, आविष्कार हमेशा पॉइंट होता है, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए क्या लगाते हैं हम? सिंस। इसलिए बोलो यहाँ पे सिंस आएगा नहीं आएगा, क्योंकि invention of the plough, plough का मतलब होता है हल जोतना, तो हल का आविष्कार हुआ होगा तो एक झटके में हो गया होगा। कोई भी आविष्कार क्या होता है? झटके में, एक पॉइंट में होता है, इसलिए उसके साथ क्या लगाते हैं हम? सिंस लगाते हैं। कोई भी इन्वेंशन के साथ सिंस का प्रयोग किया जाता है। क्लियर हो गया कंसेप्ट? उसी में देखो क्वेश्चन नंबर 6 हो गया, इन्वेंशन प्लाउ द। अब गिफ्ट ऑफ साइंस, तो गिफ्ट कॉस्टली नहीं होता कभी। कोई आपको गिफ्ट देता है तो क्या पूछते हो कितने का लाया है, इसलिए गिफ्ट कभी कॉस्टली नहीं होता। गिफ्ट कभी भी इनएक्सपेंसिव भी नहीं होता। गिफ्ट जो भी हो, छोटा हो या महंगा हो, गिफ्ट हमेशा मार्वेलस होता है।
गिफ्ट हमेशा मार्वलस होता है, इसलिए गिफ्ट हमेशा मार्वलस होगा, तो सेवन का आंसर ए होगा। तो gift of science have made modern life. अब मॉडर्न लाइफ के बाद अब आगे दिया कंफर्टेबल, क्योंकि जब तक हम आगे पीछे नहीं पढ़ेंगे आंसर तुम एक्यूरेसी पे नहीं जा सकते। तो आगे दिया कंफर्टेबल, तो कंफर्टेबल है तो डल नहीं हो सकता। जब तुम्हारा गद्दा सोने वाला कंफर्टेबल है तो डल हो सकता है। एमलेस को ये आउट ऑफ कंटेक्स्ट है, कल बताऊंगा मेथड कि आउट ऑफ कंटेक्स्ट कैसे होता है। जैसे यहाँ पे एमलेस दिया है, अब एमलेस का मतलब है जी, तीसरों कहते हैं out of context, out of passage, इसको कोई मतलब ही नहीं पढ़ने का, क्यों टाइम वेस्ट करेंगे हम। तो बच गया डल और एक्साइटिंग, डल होगा नहीं, ऑप्शन क्या मिल गया एक्साइटिंग। समझ पा रहे हो? तो exciting is the right answer, comfortable हो गया इसलिए। बट साइंस हैज, अब नाइन में दिया है साइंस हैज, अब हैज के बाद नाइन दिया है, अब हैज के बाद या तो मुझे नाउन चाहिए, we three चाहिए या बीन चाहिए, तो हैज के बाद एट द सेम टाइम, तो एट द सेम टाइम एक वर्ड हो गया, क्योंकि इन द सेम टाइम होता नहीं, विद इन तो खैर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गया, तो क्या बच गया एट द सेम टाइम, मतलब उसी समय। क्रिएटेड न्यू प्रॉब्लम, अब प्रॉब्लम यहां वर्ड आ गया, वन ऑफ दिस, उसमें से एक बीच में बिकम, अब जब प्रॉब्लम हो गया तो बिकम जब हुआ है तो बैड पहले से अच्छा होगा, तो बिकम वॉर्स हो जाएगा, वॉर्स मतलब कॉम्पिटिटिव, और इसे भी ध्यान देना, बिकम गेट और गेट बिकम, और एक वर्ड और था ग्रो, यस ग्रो, बिकम और गेट, ये तीन वर्ड के बाद कॉम्परेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है। गेट, बिकम, ग्रो के बाद कॉम्परेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है, इसलिए जो वॉर्स वर्ड है ये कॉम्परेटिव वर्ड है। गेट, बिकम, ग्रो के बाद कॉम्परेटिव डिग्री का प्रयोग किया जाता है। तो यहां पे क्या हो जाएगा बच्चे, वॉर्स हो जाएगा।
सर एक दो examples.
He is getting fatter and fatter, तो फैटर फैटर होगा, he is getting fat and fat नहीं होगा, है ना। He is growing richer and richer, rich rich नहीं होगा, ठीक है। तो यहां become worse in the years to come, अब ईयर्स टू कम के बाद इज दिया है, अब इज के बाद दोज होगा। अब देखो this that this those, तो this that singular, this those plural, this और दिस नजदीक के लिए, दैट एंड दोज दूर के लिए। तो यहाँ पे जो दोज दिया है, दोज तो होना नहीं जी, दोज हो गया प्लूरल, यहाँ पे दिया है इज। समझ पा रहे हो? पहले आउट करो कि नहीं होना है, तो दोज नहीं होना। अब बच गया दिस और दैट, तो दिस कहता है नजदीक के लिए और जेटलैग तो पहले वाली की बात कर रहा है, तो दैट आंसर हो जाएगा।
नहीं समझे। हमने कहा ऑप्शन हम बना रहे हैं ग्यारह, ग्यारह में इज दिया है पहले वाला, हमने कहा था ना कि आगे पढ़ो पीछे पढ़ो, तो इज दिया है। अब इज का मतलब सिंगुलर, अब सिंगुलर दिया है तो मुझे यहाँ पे जो भी नाउन चाहिए वो क्या चाहिए, सिंगुलर चाहिए। तो इज के बाद दोज तो होना नहीं, क्योंकि दीज और दोज प्लूरल होता है, तो दीज और दोज ऑप्शन में है तो हट गया। अब बच गया है दिस और दैट, तो दीज हो, दिस कहते हैं जिसको हम छू सकते हैं उसको दिस कहते हैं, जो हाथ से पहुंच से बाहर है उसको दैट कहते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, दैट जेट लैग कि this jet lag, that that होगा ना, तो दैट लगा दिया हमने आंसर, ठीक है, दैट जेट लैग, ठीक है बच्चे। विद द, है ना, coming of modern jets flying at more than 900 kilometres an hour, एक घंटे में, द वर्ल्ड, अब दुनिया जब आविष्कार हो गया तो दुनिया छोटा हो गया ना, तो छोटा हो गया तो हैज बिकम, कैन बिकम कि बिकेम, जो घटना घट जाए, फिनिश्ड हो जाए, वो सिंपल पास्ट में जाता है। जो घटना घट गया वो हमेशा सिंपल पास्ट में जाता है, इसलिए यहां पे होगा world became very small indeed, वास्तव में। तो वास्तव का मतलब हो गया घटना घट चुका। अब आगे देखो, अब
तो सिंपल पास्ट तभी यूज होता है ना जब उसमें टाइम दिया हो।
ना ध्यान देना, जब मैं टेंस पढ़ाता हूँ फाउंडेशन में, कभी जरूरत पड़े तो टेंस में अभी शाम को सात बजे चल रहा है। टेंस का घटना यह है कि टेंस को हम पहचानते हैं दो तरह से, एक जिसमें टाइम शोइंग वर्ड्स हो, जिसमें समय बिता, बताया गया हो, जैसे यस्टरडे हुआ, लास्ट हुआ, अगो हुआ, बिफोर हुआ, इस वर्ड हो। जैसे मेरा भाई कल दिल्ली गया है तो ये सिंपल पास्ट हो गया, तो कल वर्ड यस्टरडे हो गया। और कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें टाइम शोइंग नहीं हो, जैसे मेरा भाई दिल्ली गया तो मैं ब्रदर वेंट, हैज गो नहीं, हैज गो नहीं, ध्यान देना हैज और वेंट में अंतर है। हैज कहते हैं जिसमें इंपैक्ट पड़ रहा हो, और गोन जो वेंट कहते हैं उसमें इंपैक्ट फिनिश्ड हो, इंपैक्ट फिनिश्ड और इंपैक्ट एग्जिस्ट कर रहा हो। जैसे मैं खाना खाया हूं, तो खाना खाया हूं मतलब पेट पे प्रभाव है तो हैज ईटन, लेकिन खाना खाया मतलब इंपैक्ट फिनिश्ड, जब तक है वर्ड नहीं लगाएंगे तब तक इंपैक्ट समाप्त हो जाएगा, है ना। तो इसलिए वर्ड क्या होता है, फिनिश्ड एक्शन। यहाँ पे इंडीड वर्ड दिया है, इंडीड मतलब वास्तव में, इसलिए वर्ड यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिकेम हो जाएगा। फिनिश्ड एक्शन, दुनिया कोई भी एक्शन फिनिश्ड हो उसे सिंपल पास्ट कहते हैं। जब भी आप राइटिंग करें, कुछ भी लिखें, अक्सर सिंपल पास्ट का ही प्रयोग करें। प्रेजेंट परफेक्ट प्रयोग बहुत कम होता है, तब होता है जब इसका प्रेजेंट प्रभाव पड़ रहा हो। जैसे खाना खाया, मैं यहाँ आया हूँ, और उसमें भी कुछ वर्ड लगा होगा, जैसे एट लगा होगा, राइट नाउ लगा होगा, जस्ट नाउ लगा होगा, रिसेंटली लगा होगा, तब आएगा।
तो सर इसका फैक्ट तो अभी है ना मतलब
हम्म, फिनिश्ड हो गया, क्योंकि एक एक्शन हो चुका, आविष्कार हो चुका, घटना घट चुकी, अब एक्शन फिनिश्ड हो गए। इंपैक्ट किसका पड़ता है? जो ऐसे घाव हो रखा है तो अभी भी है, खाना खाएं अभी भी है, लेकिन हम दिल्ली गए, ये फिनिश्ड एक्शन। बात समझ गए? हम तुमसे मिले, फिनिश्ड एक्शन। अब मिले मतलब कंटिन्यू थोड़ी मिल रहे हैं, एक्शन फिनिश्ड हो गया। फिनिश्ड जो काम अलग हो गया है, जो काम एक दूसरे से अलग हो गया, मतलब फिनिश्ड एक्शन। खाना खाए, खाना अलग नहीं हुआ मेरे से, खाना मेरे शरीर में ही तो है ना, समझ पा रहे हो? खाना मेरे शरीर में, किसने तुम्हें पीटा है तो पीटा है तो दर्द अभी भी है, तो वो क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। लेकिन तुम्हें गाली दिया, वो इंपैक्ट नहीं, गुस्सा है लेकिन इंपैक्ट नहीं, फिनिश हो गया, चला गया वो। लेकिन पीटा है वो दर्द है, दुख है। तो जो इंपैक्ट है सस्टेन कर रहा है उसे परफेक्ट कहेंगे, जो फिनिश्ड एक्शन है वो सिंपल पास्ट। ये डिटेल बता दूंगा। तो यहाँ हो गया तो क्या हो जाएगा, बिकेम हो जाएगा बच्चे। क्वेश्चन नंबर बारह ते हो गया तेरह। अब टुडे आज, इफ यू, अब यहाँ पे बहुत बच्चों क्या लगाया बोलो, एल ई ए वी ना, कंडीशनल हो गया। इफ का प्रयोग प्रेजेंट में ही करते हैं, अगर टेंस में पढ़ा होगा बताया होगा, तो इफ का प्रयोग प्रेजेंट में करते हैं। तो if you leave New Delhi at four in the morning, you, अब आगे में किसने लगाया था, विल। अब देखो तुमने विल लगाया, तुम्हारा ग्रामेटिकली सही है, लेकिन इस कंटेक्स्ट में गलत होगा। क्यों पता है? क्योंकि हमने कहा कि यदि तुम न्यू दिल्ली में चार बजे प्लेन पे जाओगे तो तुम खाओगे, ये सेंटेंस सही होगा, लेकिन खाओगे का जरूरी है खाएंगे ही, अरे मर्जी है, खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं, तो इसलिए यू कैन ईट, तुम खा सकते हो, मतलब चॉइस। तो क्या आंसर हो जाए यहाँ पे, कैन। क्योंकि पैसेज पढ़ रहे हैं तो याद करो, अगर मैं पढ़ाया हो तो कहा होगा क्या, विल मे कैन सब लगा सकते हो, है ना। तो यहाँ क्या आ जाएगा, कैन आ जाएगा, है ना। Early breakfast in the sky, अब काबुल, तो प्लेन ऊपर से है जी, तो प्लेन अगर मोशन में हो ना तो ओवर का प्रयोग करते हैं। जब किसी चीज के ऊपर मोशन में हो ना तो क्या प्रयोग करते हैं, ओवर का, तो ओवर दी काबुल हो जाएगा। सुना गया? तो इसमें पंद्रह का पंद्रह हो गया आपका। अब मुझे ईमान
एट काबुल
एट, एट नहीं, एट छोटे प्लेस के लिए।
तो काबुल में अगर लैंड करके
लैंड कहाँ लिखा है? लिखा है sky, early breakfast in the sky over the Kabul. Kabul के छत से, मान लो प्लेन ऊपर से जा रहा हो, दिल्ली से जा रहा है, तो हम काबुल के छत पे हो गए, तो प्लेन में बैठे बैठे नाश्ता करना चाहे कर सकते हैं, तो छत के ऊपर है तो ओवर। ओवर ऑन में अंतर क्या है वो देखिएगा। जैसे कोई चीज़ किसी से टच कर रहा हो, जैसे मान लो ये वस्तु है, टच कर रहा हो तो क्या लगाएंगे, ऑन। अब कोई चीज़ ऊपर है ऐसे है तो इसके लिए अब अब, और कोई चीज़ ऐसे है ऊपर से घेर लिया तो ओवर, और कोई चीज़ मोशन में है तो भी ओवर।
तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओवर आ जाएगा, क्योंकि काबुल को ऐसे पार कर रहा है, तो over the Kabul and London पहुंच गए एक बजे, वहां लंच कर लो, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो जितना भी सही हुआ डोंट वरी एंड कोई टेंशन नहीं। कल बताऊंगा इसका टिप्स और कल बताऊंगा पार्ट टू, कल भी ऐसे ही लिखवाऊंगा और उस पर संबंधित हम लोग काम करेंगे कि टिप्स क्या होगा और कैसे हम लोग इसके मेथड पे चलेंगे। तो कल इसे हाई क्लास होगा, तो कल मिलते हैं फिर से हम लोग एक बार। Thank you very much, part two लेकर।